जय श्री कृष्णा दोस्तों, आज की हमारी कहानी है Mata jija Bai. महाराष्ट्र के एक गांव में एक छोटी सी बच्ची खेल रही थी। अकस्मात कुछ यवन सैनिक एक मंदिर को तोड़ने के लिए आ पहुंचे। उस नन्ही बच्ची ने प्रतिरोध किया। सैनिकों ने बच्ची का उपहास कर उसे एक तरफ हटा दिया और मंदिर गिराने के लिए हथौड़ा चलाने लगे। बच्ची पुनः डटकर खड़ी हो गई। उसने कहा, पहले मेरे सिर पर हथौड़ा चलेगा, फिर देवता के मंदिर को छू सकोगे। मैं जीते जी मंदिर को गिराने नहीं दूंगी। देवता ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है जो मंदिर को गिराने का दुष्ट प्रयास कर रहे हो? उन दिनों मंदिर प्रतिदिन गिराते थे। रोज रोज ऐसे दृश्यों को देखकर लोगों की संवेदना के तंतु प्राय मर चुके थे। उन्हें अनुभव ही नहीं होता था कि कोई विशेष घटना घटित हो रही है, किंतु बच्ची वह सब सहन न कर सकी। कुछ देर पश्चात उसके माता-पिता को सूचना मिली और वे उसे खींच कर घर ले गए और उसकी इच्छा के विरुद्ध सैनिकों से संघर्ष को रोकने हेतु उसको एक कमरे में बंद कर दिया। बच्ची कमरे की खिड़की से देवालय गिरने का यह असह्य दृश्य देख रही थी तथा वहीं से दांत पीसकर आंसू बहाती हुई सैनिकों को चेतावनी दे रही थी कि तुम्हें इस पाप का दंड देकर रहूंगी। सैनिक बच्ची की मजबूरी पर हंसते थे, यह नन्ही बच्ची हमारा क्या बिगाड़ लेगी। किंतु उस नन्ही बच्ची ने बचपन में ही जो संकल्प किया और उसी संकल्प की पूर्ति हेतु विवाह होने पर अपनी इष्ट देवी माता शिवा भवानी से प्रार्थना की कि मेरे अरमानों को पूरा करने वाला एक धर्म रक्षक पुत्र प्रदान करो। उस बच्ची जीजाबाई के पवित्र और दृढ़ संकल्प से ही सदा विजयी छत्रपति शिवाजी जैसा महान इतिहास निर्माता वीर प्रकट हुआ। जब शाहजी का स्वर्गवास हुआ, शाहजी की धर्मपत्नी जीजाबाई सती होने लगी तो शिवाजी रोने लगे, माँ तूने मुझे जन्म दिया, तूने लोरियां गा गा कर मुझे संस्कारित किया, तूने कहा है कि हिंदू पदशाह की स्थापना करनी है। माँ, जिस पौधे को तूने लगाया, सींचा है, पाला पोसा है, उस पौधे को फलवान तो होने दे। तुम्हारे संरक्षण में पौधा फल जाए, मैं अपने लक्ष्य तक पहुंच जाऊं, इतना तो करो। माँ को हाथ जोड़े, माँ मान गई। माँ अपना कर्तव्य पालन करती रही और छत्रपति शिवाजी का राज तिलक हुआ। पांच पांच बादशाहों को छोड़कर पछाड़कर बीजापुर, गोलकुंडा, औरंगजेब, कुछ देशी शक्तियाँ, कुछ विदेशी शक्तियाँ, उन्होंने स्वतंत्र हिंदू राज्य स्थापित किया। राज तिलक हुआ, शहनाइयाँ बजी, सब और गाजे बाजे हुए, राष्ट्रीय नृत्य हुए, भाट आए, सब राजाओं ने मस्तक झुकाया। माँ ने कहा, बेटा मेरा कार्य पूरा हो गया है, जिस कार्य के लिए जी रही थी वह कार्य पूरा हो गया है। अगली एकादशी पर मैं जाऊंगी।
उसके पाँच छः दिन बाद एकादशी आई और जीजाबाई ने शरीर छोड़ दिया। गंगा जल, तुलसी दल लिया और शरीर छोड़ दिया। यह है धन्य माता, यह है निर्मोही माता, कर्तव्य परायण माता, यह है परित्राता माता। जय श्री कृष्णा, जय जीजाबाई।